हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं advance filter के बारे में। जैसे मैंने Home Tab में आपको बताया था यहाँ पे फिल्टर का यूज़ कैसे करते हो, तो सिंपली आप क्या करते हो, कॉलम्स को सिलेक्ट करके यहाँ पे आप जाते हो और फिल्टर पे क्लिक करते हो। फिर यहाँ से आप क्या कर सकते हो, अपना जो भी आप शो करना चाहते हो, मान लो यहाँ से नॉर्थ, तो सिर्फ आप नॉर्थ को सिलेक्ट करके ओके करोगे तो यहाँ पे क्या होगा, सिर्फ नॉर्थ आपको शो होगा। फिर जब आप वापस से यहाँ पे क्लिक करते हो तो सिलेक्ट ऑल, तो वापस से आपका क्या है, कंप्लीट डेटा यहाँ पे दिखेगा। अब हम बात करेंगे कि advance filter क्या होता है। तो आपको डिफरेंस पता चल जाएगा यहाँ पे कि फिल्टर एंड advance filter में क्या डिफरेंसेस होता है और आप इसको कैसे यूज़ करोगे। तो फिल्टर आपको पता चल गया। अब हम बात करते हैं advance filter के बारे में। Advance filter में आपका क्या होता है, जैसे आपने क्या किया था यहाँ पे रीजन्स आपके सेल्स है, फिल्टर में आपका क्या होता है, इसी टेबल के अंदर आपका डेटा यहाँ पे फिल्टर कर देता है और वापस आपको मूव कर देता है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास कोई लार्ज डेटा, आप चाहते हो कि उस लार्ज डेटा में से कोई पर्टिकुलर डेटा आप कॉपी कर दो, किसमें से, इसमें फिल्टर करके कॉपी करोगे तो आपको वन वन करना पड़ेगा। हम क्या चाहते हैं, इस पूरी टेबल में से जहाँ भी नॉर्थ लिखा हुआ है या फिर साउथ, उसको क्या करें, सेपरेट कहीं पे कॉपी करें। तो उसके लिए आप क्या करोगे, डेटा टैब में जाओगे। डेटा टैब में आपको एक ऑप्शन मिलता है सॉर्ट एंड फिल्टर का। यहीं पे आप क्या करोगे, एडवांस पे क्लिक करोगे। देखो जैसे आप एडवांस पे क्लिक करते हो ये टेबल आपकी क्या हो जाती है, सिलेक्ट। तो इसमें आपके पास एक्शन में दो ऑप्शंस मिले, filter the list in place and second है आपका कॉपी टू अनदर लोकेशन। अगर आप इसी टेबल में फिल्टर करना चाहते हो देन आप क्या करोगे, फिल्टर द लिस्ट वाला चूज करोगे। अदरवाइज आप क्या करोगे, कॉपी टू अनदर लोकेशन। अगर आप चाहते हो कि आपकी ये टेबल यहीं रहे और दूसरी जगह पे वो डेटा आपका सिलेक्ट हो जाए, तो आप क्या करोगे, कॉपी टू अनदर लोकेशन। फिर उसके लिए आपको क्या करना है, लिस्ट रेंज आपका हो गया सिलेक्ट, ठीक है। इसके बाद आपका है क्राइटेरिया। क्राइटेरिया में आपको क्या करना होता है, जैसे आप क्या करोगे, आपको किसी को मान लो डेटा देते हो तो आप उसको हिंट तो बताते हो ना कि आपको क्या करना है, इस डेटा के अंदर से ये फिल्टर करना है। ऐसे ही आपको क्या करना है, यहाँ पे इन्हें बताना है कि आपको रीजन्स में से सिर्फ साउथ का सेपरेट डेटा चाहिए। तो आप जब Advance filter पे जाते हो तो क्राइटेरिया के अंदर आपको क्राइटेरिया देना होता है कि आपको रीजन्स चाहिए कौन सा, साउथ वाला। तो यहाँ से आपको रीजन एंड साउथ को दोनों को सिलेक्ट करना होगा। फिर आप क्या चाहते हो, कॉपी टू अनदर लोकेशन, तो यहाँ पे क्लिक करोगे। कॉपी टू में क्या करना है, यहाँ पे आप सिलेक्ट करोगे रेंज को। जैसे ही आप रेंज सेलेक्ट करते हो आपको क्या करना, ओके पे क्लिक। देखो जैसे ही आप क्लिक करते हो, आपने क्या किया था, सिर्फ रीजन्स को यहाँ पे सिलेक्ट किया था, तो आपके साउथ के जितने रीजन्स हैं उनके क्या है, सेल्स निकल के आ गई। अगर आप चाहते हो यहाँ पे साउथ की जगह आप ईस्ट या नॉर्थ में, ईस्ट मान लो हम करते, तो यहाँ पे ईस्ट को कॉपी करना, फिर वापस से आप कहाँ जाओगे, डेटा टैब के अंदर सॉर्ट एंड फिल्टर ग्रुप में कॉपी टू अनदर लोकेशन में आप क्या करोगे, लोकेशन चेंज कर दोगे। और क्राइटेरिया के अंदर भी आपको क्या करना है, अब ये वाली रेंज आपको सिलेक्ट करनी है। फिर कॉपी हम कर देते हैं यहाँ पे।
इसके बाद ओके पे क्लिक करना आपको। जैसे ही ओके पे क्लिक करोगे आपके सामने क्या है, ये डेटा आपका निकल के आ जाएगा। तो इस तरीके से आप क्या यूज़ कर सकते हो advance filter. आई होप ये advance and filter, I hope आपको filter एंड advance filter में डिफरेंसेस समझ में आया होगा। आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Thank you for watching this video.